Hello everyone, welcome to agriculture Adda 24/7। Agriculture Adda 24/7 में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास। और जैसा कि आपको मालूम है कि आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, आज हम लोग कॉफ़ी पढ़ने वाले हैं। जो हमारी क्रॉप है कॉफ़ी, उसके विषय में आज हम लोग यहाँ पे डिटेल डिस्कशन करने वाले हैं। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं अपनी क्लास और देखते हैं कि इसमें कहाँ से कैसे कैसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं, क्या पूरी प्रोसेस होती है कॉफ़ी के लिए, तो वो सारी चीज़ें हम लोग यहाँ पे करने वाले हैं। तो देखते शुरू करते हैं अपनी क्लास को। और आज हम लोग इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें डिस्कशन करने वाले हैं, क्योंकि आपको मालूम है कि ये एक प्लांटेशन क्रॉप है और प्लांटेशन क्रॉप के हिसाब से ये आपकी बहुत इंपॉर्टेंट रहती है। क्या रहती है? ये आपकी बहुत इंपॉर्टेंट रहती है। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी क्लास को और देखते हैं कि क्या खास होने वाला है। ठीक है, चलिए शुरू किया जाए। चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि क्या खास रहने वाला है। ठीक है बच्चे, चलिए आगे चलते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि जो बच्चे हमारे साथ नए जुड़े हैं, अगर उन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। उसके बाद ये adda247 का मोबाइल ऐप है जिस पे आपको डेली क्विज़ मिल सकते हैं, यहाँ से आप डेली क्विज़ दे सकते हैं। अब हम लोग बात करते हैं कॉफ़ी की। किसकी? <clears throat> कॉफ़ी की बात करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग क्या, हम लोग कॉफ़ी के विषय में पढ़ेंगे। इसके कॉफ़ी के विषय में पढ़ेंगे और बहुत इम्पॉर्टेंट रहने वाला है। क्या बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है? तो चलिए शुरू करते हैं। वेरी गुड इवनिंग आरुषि। तो बच्चों शुरू किया जाए अपनी क्रॉप को, और यहाँ पे आज हम लोग बहुत सारी चीज़ें पढ़ने वाले हैं, बहुत सारी चीज़ें आप लोग यहाँ पे सीखने वाले हैं। ठीक है, तो कॉफ़ी में कॉफ़ी के दो नाम होते हैं। एक नाम होता है कॉफ़ी सेनोफोरा और दूसरा नाम होता है कॉफिया अरेबिका। कॉफिया सेनोफोरा और कॉफिया अरेबिका दो नाम होते हैं। कॉफिया अरेबिका आपने खूब सुना होगा, बहुत सुना होगा, लेकिन सेनोफोरा आपने शायद ना ही सुना हो। ठीक है, चलिए दो टाइप की आपकी कॉफ़ी होती है, कॉफिया सेनोफोरा और कॉफिया अरेबिका। ठीक है, चलिए फैमिली की बात की जाए तो कॉफ़ी की जो फैमिली होती है उसको कहते हैं रूबिएसी। क्या उसको कहते हैं? रूबिएसी। तो यहाँ पे आपको दो इमेज दिख रही हैं। क्या दो इमेज आपको दिख रही हैं? वो दो इमेज देखो आप किसकी हैं। दो इमेज यहाँ पे जो दिख रही हैं वो किसकी हैं? वो दोनों इमेज इंपॉर्टेंट हैं, आपको दिख रही होंगी। एक के आगे लिखा है रोबस्टा और एक के आगे लिखा है अरेबिका। क्या लिखा है? रोबस्टा लिखा है और अरेबिका लिखा है। तो दोनों को बताओ कि दोनों आपको दिख रहे हैं, चीज़ें समझ में आ रही हैं, क्या होता है। चलिए <clears throat> अब आप ये सोच रहे होंगे कि यहाँ पे दो नाम लिखे गए हैं, क्या दो नाम लिखे गए हैं, तो ये दोनों नाम कैसे हैं? देखो बच्चे, अरेबिका से तो आप समझ गए होंगे कि ये किसका नाम होगा, ये नाम है आपका कॉफिया अरेबिका का, और जो कॉफिया सेनोफोरा है ये नाम आपका है किसका, रोबस्टा का। ठीक है, दो कॉफ़ी मैंने आपको बताई, इसीलिए मैंने यहाँ पे आपको दिखाया कि दोनों इमेज से आप देख सको कि ये कॉफ़ी की क्या है बच्चे, ये है कॉफ़ी की बीन्स। क्या है ये? कॉफ़ी की बीन्स है, यानी कि जब आपकी कॉफ़ी मैच्योर हो जाती है, पक जाती है, वो आपके बाद उसके बाद ऐसी दिखती है। ठीक है, चलिए वेरी गुड इवनिंग। ठीक है, तो कॉफ़ी आपकी कैसी दिखती है? ये आपकी कॉफ़ी है जो आफ्टर मैच्योर के बाद फ्रूट से निकाली जाती है। लेकिन आप जो कॉफ़ी पीते हैं उसकी जो बीन्स आती है वो आपने देखी होगी कि वो ब्लैक कलर की होती है। क्या होती है? वो ब्लैक कलर की होती है। तो वो जो बीन्स हैं वो रोस्ट की जाती हैं। क्या की जाती हैं? वो रोस्ट की जाती हैं। वो हम आगे डिस्कस करेंगे कि ये क्रीम कलर से या वाइट कलर से लेके वो ब्लैक कैसे हो जाती हैं, वो हम आगे डिस्कस करेंगे कि वो कैसे ब्लैक होती हैं। ठीक है, तो ये चीज़ यहाँ पे आपने देख ली। क्या कॉफिया सेनोफोरा और कॉफिया अरेबिका दो अलग अलग कॉफ़ी की स्पीसीज़ हैं, जिसमें से कॉफिया अरेबिका अरेबिका कॉफ़ी की स्पीसीज़ है और कॉफिया सेनोफोरा ये आपकी रोबस्टा कॉफ़ी की स्पीसीज़ है। ठीक है, फैमिली इसकी रूबिएसी होती है। अब हम आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं। ये है आपका कॉफ़ी का प्लांट, और जो इस पे आपको बेरी दिख रही हैं ये किसकी है? ये कॉफ़ी की बेरी होती है। क्या <coughs> ये कॉफ़ी की बेरी है? ठीक है, ये कॉफ़ी की बेरी है, ये आपके कॉफ़ी के प्लांट्स पर लगी हुई है, जिसमें से जो बेरी आपको रेड कलर की दिख रही है, कौन से? जो आपको रेड कलर की दिख रही है बेरी, ये बेरी आपकी मैच्योर है, यानी कि ये हार्वेस्टिंग की स्टेज पर है, बिल्कुल हार्वेस्ट करने की स्टेज पर है। जो आपको ग्रीन कलर की दिख रही है वो इमैच्योर है, यानी कि वो क्या, वो आपकी धीरे धीरे फिर मैच्योर हो जाएगी। ये आपका कॉफ़ी का फ्रूट है, इस टाइप की बेरी होती है और ऐसे लगती है। ये आपको अब इमेज से आइडिया लग गया होगा कि ये कॉफ़ी का प्लांट्स कैसा होता है। ठीक है, चलिए अब आगे चलते हैं, आगे देखते हैं कि आगे क्या होने वाला है, आगे क्या हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है बच्चे, चलिए <coughs> सॉइल की बात करें किसके, कि कौन सी सॉइल में हमारी जो ये कॉफ़ी है वो ग्रो करेगी। तो अगर सॉइल की बात करें तो देखते हैं कि सॉइल में क्या इंपॉर्टेंट है। कह रहा soil should be deep, friable, open textured, rich in plant nutrients and with plenty of humus and of slightly acidic nature. तो जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो आपको ध्यान रखनी है कि जो सॉइल होगी, यानी कि जो सॉइल होगी वो कैसी होनी चाहिए, वो आपकी एसिडिक नेचर की होनी चाहिए। कैसी? एसिडिक नेचर की होनी चाहिए और आपका जो पीएच है वो 4.5 टू 6.5 होना चाहिए, यानी कि एसिडिक नेचर का जो पीएच है वो सबसे बढ़िया होता है। क्या होता है? एसिडिक नेचर का जो पीएच होता है वो कॉफ़ी की ग्रोथ के लिए सबसे बढ़िया माना जाता है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखनी है कि मोस्टली जो क्वेश्चन बनता है वो क्वेश्चन कहाँ से बनता है, वो बनता है कि कॉफ़ी के लिए जो सॉइल चाहिए वो कैसी होनी चाहिए। तो आप इस बात को ध्यान रखेंगे कि कॉफ़ी की जो सॉइल होगी वो एसिडिक नेचर की होगी और जो पीएच 4.5 से लेकर 6.5 तक होगा। ठीक है बच्चे, चलिए अब हम कुछ और चीज़ों की बात कर लेते हैं, स्पेसिफाई कर लेते हैं किसकी, कुछ हम और चीज़ों को स्पेसिफाई कर लेते हैं कि देख लेते हैं कि और कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो अलग-अलग होती हैं। रोबस्टा वैरायटीज़ यानी कि रोबस्टा कॉफ़ी के लिए अगर देखें तो इसके लिए जो एलिवेशन है, एलिवेशन का मतलब आप समझ रहे होंगे कि जो ऊंचाई है या एल्टीट्यूड जिसको कहते हैं वो कितनी होती है। तो अगर आप 500 से लेकर 1000 मीटर तक एलिवेशन सफिशिएंट होता है। उसके बाद अगर रेनफॉल की बात की जाए तो 1000 से लेकर 2000 एम एम तक का रेनफॉल सफिशिएंट होता है। किसके लिए? आपके आ, रोबस्टा कॉफ़ी के लिए। और जो डिस्ट्रीब्यूशन है, कह रहा जो ब्लॉसमिंग सावर है यानी कि जो फ्लावर है उस टाइम पर जो सावर होता है वो आपका फरवरी टू मार्च होता है। क्या? ब्लाविंग, ब्लॉसम सावर जो है वो फरवरी से मार्च के टाइम पर होता है रोबस्टा कॉफ़ी में। और जो अरेबिका कॉफ़ी है आपकी, क्या जो अरेबिका कॉफ़ी है उसके लिए एलिवेशन यानी कि जो अरेबिका कॉफ़ी आपकी होती है वो हायर एलिवेशन पर ग्रो कराई जाती है। किस पर? हायर एलिवेशन पर ग्रो कराई जाती है और उसको रेनफॉल भी ज़्यादा चाहिए। कितना? 1600 से 2500 एम एम चाहिए प्रति वर्ष। ठीक है, ये दोनों रेनफॉल जो हैं वो पर ईयर के बिहाफ पर हैं। ठीक है, इस बात को बच्चे ध्यान रखना। इसका जो ब्लॉसम सावर है वो आपका मार्च से अप्रैल के महीने में होता है। ठीक है, क्या होता है? मार्च से अप्रैल के महीने में होता है। ठीक है, तो यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं। इस बात को आप समझ गए होंगे कि कौन सा लोअर एलिवेशन पर ग्रो कराया जाता है और कौन सा हायर एलिवेशन पर ग्रो कराया जाता है। रोबस्टा आपकी लोअर एलिवेशन पर और अरेबिका आपकी हायर एलिवेशन पे। अब यहाँ पर एक बात की जाए तो जो हमारा कंट्री है इंडिया, वहाँ पे देखो, वहाँ पे ये दोनों स्पीसीज ग्रो कराई जाती है। ठीक है, इस बात को आप ध्यान रखेंगे कि इंडिया में दोनों स्पीसीज ग्रो कराई जाती हैं, रोबस्टा भी और अरेबिका भी। ठीक है बच्चे, यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं। चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं इसके प्रोपोगेशन की। इसके <coughs> इसके प्रोपोगेशन की बात करते हैं तो इसका जो प्रोपोगेशन किया जाता है वो सीड से किया जाता है। किससे? इसका जो प्रोपोगेशन है वो सीड से किया जाता है। इस बात को आप ध्यान रखेंगे कि इसका प्रोपोगेशन सीड से ही किया जाता है। ठीक है, किससे? सीड से ये प्रोपोगेट होती है और बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ से सीधे सीधे क्वेश्चंस आपके बनते हैं कि इसका जो प्रोपोगेशन है वो किससे होता है, तो सीड से होता है। चलिए आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं। कह रहा है कि प्रिपरेशन ऑफ सीड, क्या प्रिपरेशन ऑफ सीड यानी कि सीड को कैसे प्रिपेयर किया जाए और कैसे सेलेक्ट किया जाए। क्या सीड का जो प्रिपरेशन है वो कैसे किया जाए और कैसे सेलेक्ट किया जाए, तो बात करते हैं प्रिपरेशन ऑफ सीड की। कह रहा healthy and well developed fully ripe berries are harvested from the specially identified plants for use as a seed bearers. कह रहा है कि हम जिस प्लांट्स को सिलेक्ट करते हैं सीड बियरिंग के लिए, यानी कि हम पहले से ही डिसाइड कर लेते हैं कि इस प्लांट से हमको क्या करना है, सीड निकालना है, यानी कि हमें सीड के लिए रखना है, तो हम उस प्लांट से फुल्ली डेवलप्ड मैच्योर बेरीज को हार्वेस्ट करते हैं। क्या करते हैं? उसको हार्वेस्ट करते हैं। और कह रहा after discarding the floats the sound fruits are depulped. कह रहा after discarding the floats, floats का मतलब ये है कि जब इनको पानी में डाला जाता है तो जो डैमेज बेरीज हैं या जो आपकी बेरीज ख़राब हैं जो फ्लोट कर जाती हैं उनको हटा के निकाल दिया जाता है और उसके बाद जो जो आपकी अच्छी बचती हैं बेरी, उन बेरीज को क्या किया जाता है, डी पल्प कर दिया जाता है, सीव्ड कर दिया जाता है and mixed with sieved wood ash and dried in shade. कह रहा है उनको डी पल्प यानी कि उनका जो पल्प है वो हटा दिया जाता है। पल्प को हटाने के बाद उनको क्या करते हैं, छाया में सुखा देते हैं। वुड ऐश क्या करते हैं, वुड ऐश के साथ मिक्स कर देते हैं। लकड़ी की जो राख होती है जिसको बोलते हैं वुड ऐश, उस वुड ऐश में उन डी पल्प्ड बेरीज को मिक्स करने के बाद छाया में क्या कर देते हैं, सुखा देते हैं। कह रहा है the seed is then graded to remove all cut triangular elephant beans. ये सब जो हैं यानी कि जो डैमेज बीज बीन्स हैं जिनको अलग अलग नाम दिए गए हैं वो सारी बीन्स को हटा दिया जाता है। कह रहा prior to planting the seeds are treated with agroson और any agro mercurial compound to prevent the fungal infection. ठीक है, तो अब आप समझ गए होंगे क्या कि अब आप समझ गए होंगे कि कैसे हम उनको बीन्स को अलग अलग ग्रेड कर लेते हैं। ग्रेड करने के बाद उनको हम अगर प्लांटिंग के लिए रख रहे हैं तो यानी कि जर्मिनेशन के लिए रख रहे हैं तो उनको केमिकल के साथ ट्रीट करके हम क्या कर देंगे, हम उनको ग्रो कराएंगे, यानी कि नर्सरी में ले जाएंगे वहाँ पे नर्सरी तैयार करने के लिए। ठीक है बच्चे, चलिए, वेरी गुड इवनिंग शैलेंद्र। चलिए तो बच्चे यहाँ तक चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी कि प्रोपोगेशन हम सीड से करते हैं और सीड से प्रोपोगेशन करने के बाद फिर हम क्या करते हैं, कैसे सीड को प्रिपेयर करते हैं, हम जो सीड से प्रोपोगेशन करने वाले हैं उस सीड को कैसे तैयार करते हैं, ये सारी चीज़ें आपको सीक्वेंस से अब यहाँ पर क्लियर हो गई होंगी कि हमें कौन से प्लांट से लेना है बेरी को, कैसे उसका प्रोसेस करना है, कैसे सीड हमें निकालना है, ये सारी चीज़ें हमने यहाँ पर बारी बारी आपके साथ डिस्कस की। तो यहाँ तक चीज़ें समझ में आ गई आपको, जल्दी से कमेंट करके बताओ कि हाँ सर यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं। ठीक है, अब हम आगे बात करते हैं, आगे चलते हैं। तो ये है बच्चा आपका कॉफ़ी बीन और ये कर रहा है जर्मिनेट। क्या कर रहा है? ये कर रहा है जर्मिनेट। तो अब आप देख सकते हैं कि ये हमारा देखो बीन्स है और जर्मिनेट हो रहा है, यानी कि ये यहाँ पे जर्मिनेट कर रहा है, ताकि इमेज के माध्यम से आप चीज़ों को अच्छे से रिलेट कर सको। किससे अच्छे से रिलेट कर सको, देख सको कि हाँ ये हमारा जो बीन्स है वो जर्मिनेट कर रहा है, यानी कि जो प्रोपोगेशन है वो किससे हो रहा है, सीड से हो रहा है। बोलो ये विजुअल है, यहाँ तक दिख रहा है, ठीक है, क्या जर्मिनेशन आपको यहाँ तक दिख रहा है। अब हम आगे चलेंगे और आगे बात करेंगे कि नर्सरी में क्या होता है, नर्सरी में कैसे प्रिपरेशन की जाती है, नर्सरी में कैसे कैसे डेवलप किए जाते हैं। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं और आगे बात करते हैं, बात करते हैं कि नर्सरी में कौन-कौन सी प्रैक्टिसेस हम लोग करते हैं। ठीक है, तो नर्सरी में जो प्रैक्टिस करते हैं उनके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, चलिए कह रहा slight light loamy select light loamy soil of good drainage and high organic matter content. कह रहा है देखो यहाँ पे हाई ऑर्गेनिक मैटर कंटेंट बार बार क्यों आ रहा है, जब हम सॉइल पढ़ रहे थे, यानी कि जब हम प्लांट बता रहे थे कि कौन सी सॉइल प्रेफर्ड की जाती है, वहाँ पर भी हाई ऑर्गेनिक मैटर आया था और यहाँ पर भी हाई ऑर्गेनिक मैटर आया था। तो आपको मालूम है कि जो स्लोपी सॉइल है वहाँ पे जो फॉरेस्ट एरियाज वाली सॉइल होती हैं वहाँ पर आपका कैसा हाई ऑर्गेनिक मैटर होता है। तो वहाँ की जो सॉइल है, आप जब कॉफ़ी का प्रोपोगेशन करेंगे या कॉफ़ी की प्लांटेशन करेंगे तो वहाँ की सॉइल में ऑर्गेनिक मैटर रिच होना चाहिए, इसीलिए ऑर्गेनिक मैटर रिच की बात कर रहा है। ठीक है, तो कह रहा है लाइट लोमी सॉइल आपको सिलेक्ट करनी है और उसमें ऑर्गेनिक मैटर जो है वो अच्छा होना चाहिए। क्या जो ऑर्गेनिक मैटर है वो आपका अच्छा होना चाहिए, जिससे क्या होगा, जिससे आपका ठीक है, क्या होगा, जिससे क्या होगा कि आपकी जो सॉइल है यानी कि जो नर्सरी है वो आपकी अच्छे से डेवलप हो सकेगी। ठीक है, चलिए आगे कह रहा है कि अब क्या करते हैं, वाटर और सेड की फैसिलिटीज़ होनी चाहिए। कह रहा from raised bed of 15 centimetre height, यानी कि आपको बेड बनाना है 15 सेंटीमीटर ऊंचाई का, ग्राउंड से 15 सेंटीमीटर ऊंचाई का वो बेड बनाना है। और उसके बाद कह रहा है 1 metre width and of the convenient length incorporate of 30 to 40 kilogram of well rotten compost. कह रहा है कि उसके बाद 30 से 40 किलोग्राम आपको रॉटन कंपोस्ट मिलानी है, 2 kilogram finely sieved agriculture lime मिलाना है, 400 ग्राम आपको रॉक फॉस्फेट मिलाना है to the bed of 1 into six metre size, यानी कि 1 मीटर चौड़ा और 6 मीटर लंबा आपको इस साइज़ के बेड बनाने हैं। इन हैवी सॉइल्स, अगर आपकी वहाँ पर सॉइल कैसी है, हैवी है, तो उस हैवी सॉइल में आपको क्या करना है, it is necessary to add coarse sand for drainage and aeration. क्या करना है, उसमें अगर हैवी सॉइल है तो हैवी सॉइल में आपको क्या करना है, कोर्स सैंड यानी कि जो मोटी बालू होती है वो मोटी बालू आपको ऐड करनी है। और किसके लिए, क्योंकि आपको मालूम है जो हैवी सॉइल होती हैं उनके पार्टिकल्स जो होते हैं वो ज़्यादा पास पास होते हैं, यानी कि जो कॉम्पैक्टनेस है हैवी सॉइल की जो कॉम्पैक्टनेस है वो ज़्यादा होती है। क्या होती है, हैवी सॉइल की जो कॉम्पैक्टनेस है वो ज़्यादा होती है, यानी कि उसके अंदर जो एयर का परसेंटेज है वो कम होता है, इसलिए जब आप उसमें कोर्स सैंड मिला देंगे तो एयर का परसेंटेज बढ़ जाएगा, यानी कि वेंटिलेशन अच्छा होने लगेगा, इसलिए उसमें हैवी सॉइल ऐड करते हैं। ठीक है बच्चे, चलिए यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं कि नर्सरी में क्या प्रैक्टिस करते हैं। अब हम आपको नर्सरी दिखाते हैं। ये है कॉफ़ी की नर्सरी। इस इमेज से आप आइडिया लगा सकते हैं कि नर्सरी कैसे तैयार की जाती है। देखो, नर्सरी तैयार करने के एक से ज़्यादा मेथड हो सकते हैं। जो मैंने पीछे मेथड डिस्कस किया है वो मेथड कैसा है, वो मेथड है आपका कि उसमें आप बेड बना रहे हैं किस पे, फ्लोर पे, यानी कि ग्राउंड पे। ठीक है, यानी कि ग्राउंड पे या फ्लोर पर आप क्या बना रहे हैं, आप बेड बना रहे हैं। और भी मेथड हो सकते हैं, जैसे आपको इमेज में दिख रहा होगा कि इसमें आपको पॉली बैग्स दिख रहे हैं। क्या दिख रहे हैं, पॉली बैग्स दिख रहे हैं। ठीक है, यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं बच्चे। चलिए अब हम आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं। कह रहा है बैग नर्सरी। क्या बैग नर्सरी की बात करते हैं। कह रहा polythene bags with adequate number of holes in the bottom half are taken और filled with a prepared mixture. कह रहा कि अगर कोई बैग है तो उस बैग में यहाँ पे कुछ होल्स होंगे ताकि जो एक्सेस वाटर होगा वो आपका बाहर आ सके, और जो अगर ये यहाँ तक ऊंचाई का बैग है तो हाफ, आधा आपको बैग को फिल करना है, और आधा बैग फिल करने के बाद जो मिक्सचर आपने प्रिपेयर्ड किया है, यानी कि कौन सा मिक्सचर, ठीक है, तो मिक्सचर में क्या होगा आपका कंटेनिंग जंगल सॉइल, यानी कि जहाँ पे आप लगा रहे हो वहाँ की सॉइल, उसके बाद F Y M in proportion to six is to two is to one. कह रहा है कि जंगल सॉइल और एफ वाई एम का जो रेशियो है वो six is to two is to one का रखते हैं। और उसके बाद कह रहा है an area of twelve into eight metre can accommodate five thousand seedlings. कह रहा है कि बारह गुणा आठ मीटर का जो एरिया होगा वो पाँच हज़ार सीडलिंग्स को एक्वायर कर लेगा। और कह रहा seedlings are planted in polythene bags. अब हम आपको दिखाते हैं कि पॉलीथीन बैग्स में कैसे रखे जाते हैं। ये इमेज आपको दिख रही होगी, इस इमेज से आप समझ सकते हैं कि पॉलीथीन बैग्स में कैसे आपकी नर्सरी लगती है। यहाँ से आप इसको आइडिया लगा लेंगे कि जो आपको प्लांट्स दिख रहा है, क्या जो आपको ये प्लांट्स दिख रहा है, ये प्लांट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ से आप आइडेंटिफाई भी कर पाएंगे इस प्लांट को। ठीक है, क्या कर पाएंगे, यहाँ से आप आइडेंटिफाई भी कर पाएंगे इस प्लांट को। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं सीज़न की, कि इसकी जो प्लांटिंग है वो कब करते हैं, किस सीज़न में प्लांटिंग करते हैं, कितनी स्पेसिंग रखते हैं, ये सारी चीज़ें यहाँ पर हम लोग अब डिस्कस करने वाले हैं। क्या कितनी स्पेसिंग रखते हैं, कितना किस सीज़न में प्लांटिंग करते हैं। तो कह रहा सीज़न की बात करें तो कह रहा जून से सितंबर का जो मंथ होता है, यानी कि जून से लेके सितंबर का जो मंथ होता है उसमें सीज़न आपका है, उस सीज़न में आप इसको प्लांट कर सकते हैं। बच्चों यहाँ से क्वेश्चन आपका बनता है कि जो सीज़न है आपका क्या, यानी कि जो प्लांटिंग सीज़न है, पूछ लिया जाता है कि सबसे ज़्यादा या किस सीज़न में प्लांट किया जाता है, तो आप बताएंगे जून से लेकर सितंबर का जो टाइम होता है उसमें आप कॉफ़ी को प्लांट कर सकते हैं। ठीक है, चलिए स्पेसिंग की अगर बात करें तो दोनों स्पीसीज़ के लिए अलग अलग स्पेसिंग होती है। देखो कह रहा है कि अरेबिका कॉफ़ी के लिए, यानी कि जो अरेबिका कॉफ़ी होती है उसकी अगर स्पेसिंग की बात की जाए तो कह रहा डेढ़ से लेके दो मीटर आपकी स्पेसिंग यूज़ की जाती है। और रोबस्टा कॉफ़ी की अगर बात करें, किसकी, रोबस्टा कॉफ़ी की बात करें तो ढाई मीटर के आसपास आपकी की जाती है। कितनी, अरेबिका कॉफ़ी डेढ़ से दो मीटर और रोबस्टा कॉफ़ी आपकी दो से ढाई मीटर। और जो ड्वार्फ वैरायटी है, जैसे कि सैन रेमोन वैरायटी जो है, यानी कि ड्वार्फ वैरायटी जिसको सैन रेमोन वैरायटी नाम है इसका, और इसकी जो स्पेसिंग रखी जाती है वो एक गुणा एक मीटर रखी जाती है। क्या, एक गुणा एक मीटर रखी जाती है। तो ये है आपकी स्पेसिंग। यहाँ से बहुत क्वेश्चन बनते हैं, बहुत बार क्वेश्चन पूछे गए हैं कि किसकी कितनी स्पेसिंग रहती है, अरेबिका की ज़्यादा स्पेसिंग होती है या रोबस्टा की। ठीक है, तो आप बताएंगे रोबस्टा की स्पेसिंग ज़्यादा होती है, अरेबिका की स्पेसिंग कम होती है, और साथ ही साथ ड्वार्फ वैरायटी जो है वो सैन रेमोन आपकी वैरायटी है जिसकी स्पेसिंग कितनी होती है, एक गुणा एक मीटर होती है। बोलो यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं बच्चे? चलिए, क्या यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं?
चलिए यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं। अब हम आगे बात करते हैं किसकी, अब हम बात करते हैं, देखो आपका जो कॉफ़ी प्लांट होता है वो कॉफ़ी प्लांट उसको शेड की आवश्यकता होती है, यानी कि वो एक तरीके से देखा जाए तो शेड लविंग प्लांट है, यानी कि जहाँ पर छाया होगी वहाँ पर वो अच्छा ग्रो करेगा। तो जब आप कॉफ़ी का प्लांट्स लगा रहे हैं तो उसके साथ साथ आपको कॉफ़ी का भी, कॉफ़ी के साथ साथ आपको शेड प्लांट भी लगाने पड़ेंगे। क्या करने पड़ेंगे? शेड प्लांट भी लगाने पड़ेंगे। शैलेंद्र कह रहे हैं रबी सीजन। अच्छा देखो रबी सीज़न, इसमें कोई ये वैरायटी, कोई वेजिटेबल नहीं है कि आ, इस सीज़न में ही केवल ग्रो करेगी, ठीक है। तो जो फ्रूट प्लांट्स होते हैं उनमें सीजन्स का बहुत ज़्यादा महत्व नहीं होता है, उनमें क्लाइमेट का बहुत महत्व होता है। क्या क्लाइमेट का, कि ट्रॉपिकल है, सब ट्रॉपिकल है, टेम्परेट है, इन सारी चीज़ों का ज़्यादा महत्व होता है, ठीक है। चलिए तो अब कह रहा है कि अब बात करते हैं प्लांटिंग ऑफ शेड ट्री। आपने सारी चीज़ें तो तैयार कर ली, तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि जो आपका प्लांट है कॉफ़ी, उसको क्या, उसको शेडिंग चाहिए, यानी कि उसको छाया चाहिए। तो छाया के लिए आपको उसके साथ कुछ और प्लांट्स भी क्या करने पड़ेंगे, आपको लगाने पड़ेंगे। तो कह रहा है एक प्लांट्स होता है जिसका नाम है ददाप। क्या नाम है? ददाप नाम है। कह रहा है is commonly used as a lower canopy shade. कह रहा है कि ये लोअर कैनोपी शेड के लिए इस्तेमाल करते हैं। कह रहा है stake of two metre length are planted for every two coffee plants. कह रहा है कि प्रत्येक दो कॉफ़ी प्लांट्स के बाद, कितना, प्रत्येक दो कॉफ़ी प्लांट्स के बाद इसको प्लांट्स करते हैं। इसके साथ साथ जो पूछा जाता है कि और कौन सा प्लांट इस्तेमाल करते हैं, तो वो है आपका सिल्वर ऑक का प्लांट। कौन सा? सिल्वर ऑक का जो प्लांट होता है वो आपका भी ग्रो कराया जाता है। किसके लिए? एज ए शेड प्लांट के तौर पर। कैसे? एज ए शेड प्लांट के तौर पर। कह रहा silver oak and dadaps are planted during June when south west monsoon commence. कह रहा है कि ये जो प्लांट्स हैं ये आपके पहले प्लांट किए जाते हैं, यानी कि इनको अब कब, जब आपका साउथ वेस्ट वेस्ट मानसून आता है, यानी कि कब, मानसून सीजन में, और कौन से महीने में, आपके जून के महीने में, ठीक है, उसी टाइम पर इन प्लांट्स को प्लांट कर देते हैं, ठीक है। कह रहा during summer the stem of young dadaps are painted with dilute lime और wrapped with polythene sheet in order to prevent them from sun scorch. कह रहा है कि सन स्कॉर्च से बचाने के लिए जो ददाब का प्लांट है उसके स्टेम पर वाइट लाइम को पेंट कर दिया जाता है ताकि क्या हो ना सके, स्कॉर्चिंग ना हो सके। कह रहा silver oak trees are planted at six into six metre for permanent shade.
तो परमानेंट शेड के लिए जो प्लांट आपका यूज़ किया जाता है वो है आपका कौन सा, वो है आपका सिल्वर ऑक का प्लांट। और सिल्वर ऑक का प्लांट की स्पेसिंग जो रखी जाती है वो छः गुणा छः मीटर में रखी जाती है। और छः गुणा छः मीटर में रखने के साथ साथ क्या होता है, ये आपका परमानेंट सेटिंग के तौर पर यूज़ किया जाता है। ठीक है बच्चे, तो यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं। अब आपको यहाँ तक चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अब हम चलते हैं आगे। अब हम बात करते हैं वैरायटीज़ की कि कौन-कौन सी वैरायटी हम ग्रो कर सकते हैं। क्या कौन-कौन सी वैरायटी हम ग्रो कर सकते हैं, तो देखते हैं कौन-कौन सी वैरायटी हम यहाँ पर ग्रो कर सकते हैं। कह रहा अरेबिका वैरायटीज़ में देखते हैं कौन-कौन सी अरेबिका वैरायटीज़ हैं। तो कह रहा है सिन सेवन नाइन फाइव, स्लेन सेवन, स्लेन नाइन, ये जो एस एल एन लिखा है ये है आपका क्या, ये है आपका सिलेक्शन। क्या है सिलेक्शन जो है seven nine five, seven, S L N सेन टेन, ये सारी वैरायटीज़ आपकी हैं। उसके बाद है कावेरी, बहुत फेमस वैरायटी है। कह रहा it's selection and H R C, यानी कि एच आर सी का जो एच आर सी का जो पूरा नाम है ये है हवाइन रेड क्यूट्रा। क्या हवाइन रेड क्यूटरा, ये वैरायटी आपकी है जिसको एच आर सी के नाम से जानते हैं। उसके साथ साथ आपकी वैरायटी है कौन सी, चंद्रगिरी और सैन रोमन, जो पीछे बताए थे किसके लिए, ड्वार्फिंग के लिए यूज़ की जाती है, यानी कि ड्वार्फ वैरायटी के तौर पर यूज़ की जाती है। ठीक है, ज़्यादातर जो कॉफ़ी की वैरायटी है वो सिलेक्शन के नाम से ही है। किसके, सिलेक्शन के नाम से ही है, तो इसीलिए इसको शॉर्ट में एस एल एन लिख दिया गया है। ठीक है, किसके नाम से, जब भी आप पढ़ेंगे वैरायटीज़ तो ज़्यादातर वैरायटीज़ आपकी जो हैं वो सिलेक्शन के नाम से हैं। ठीक है, तो सिलेक्शन को शॉर्ट में लिख दिया गया है और इनको आप ध्यान रखेंगे कि जो नंबर है वो नंबर सिर्फ आपके हैं, बाकी एक ही नाम है। और ये सिलेक्शन वाली वैरायटी ज़्यादा पूछी नहीं जाती हैं आपसे, पूछी जाएगी कावेरी, चंद्रगिरी और सैन रोमन। ठीक है, बाकी इधर कुछ वैरायटीज़ लिखी गई हैं जिसमें आपकी है सिलेक्शन दो सौ चौहत्तर, दो सौ सत्तर और सिलेक्शन तीन। ठीक है, तो ये वैरायटीज़ हैं जो आपकी कैसी हैं, बहुत फेमस वैरायटीज़ हैं। वैरायटीज़ और भी बहुत हैं लेकिन बहुत ज़्यादा वैरायटीज़ आपसे नहीं पूछी जाती है। ठीक है, चलिए यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं। अगर यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं तो अब हम चलते हैं आगे और आगे देखते हैं कि अब क्या इम्पोर्टेंट है। अब हम बात करते हैं किसकी, प्रूनिंग की बात करते हैं कि इसमें प्रूनिंग कैसे और कितना किया जाता है। क्या प्रूनिंग की बात करते हैं तो कह रहा है कि सेंटरिंग and desuckering should be carried out for five to six year after planting. तो दो टर्म आपको याद रखने हैं, एक तो सेंटरिंग और डी सकरिंग। कौन से? सेंटरिंग और डी सकरिंग आपको याद रखना है कि सेंटरिंग और डी सकरिंग किस में की जाती है, तो आप बताएंगे कि किस में की जाती है, कॉफ़ी में की जाती है। एक तरीके से क्या है, प्रूनिंग का, प्रूनिंग की टेक्निक है सेंटरिंग और डी सकरिंग। कब? जो प्लांट्स आपके पाँच से छः साल पुराने हो जाते हैं, यानी कि जो प्लांट्स आपके पाँच से छः साल ओल्ड हो जाते हैं उनमें की जाती है। कह रहा है done immediately after the harvest, यानी कि कब? जून से जुलाई के महीने में और सितंबर से अक्टूबर के महीने में। यानी कि जैसे ही आप हार्वेस्ट करेंगे, हार्वेस्टिंग के तुरंत बाद आपको करना है, वो भी कब? जून और जून जुलाई और सितंबर अक्टूबर के मंथ में आप कर सकते हैं सेंटरिंग एंड डी सकरिंग। कह रहा and till the onset of monsoon, कब तक? मानसून के ऑनसेट तक, यानी कि जब तक मानसून आपका नहीं आता है, यानी कि जैसे मानसून आने वाला होता है तब तक आप इसमें कर सकते हैं। कह रहा unproductive wood between all primary secondaries and tertiaries should be removed. कह रहा है कि जो अनप्रोडक्टिव हैं, यानी कि जिस पे क्या, जिस पे फ्लावर्स नहीं आ रहे हैं, फ्रूटिंग नहीं हो रही है, वो ब्रांच सिर्फ अनप्रोडक्टिव है, वो आपकी क्या करते हैं, वो आपकी रिमूव कर देते हैं, यानी कि उनको हटा देते हैं, चाहे वो प्राइमरी ब्रांचेज हों, चाहे वो सेकेंडरी ब्रांचेज हों, चाहे फिर वो टर्सरी ब्रांचेज हों। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है किसमें, प्रूनिंग के तौर पर, यानी कि जब आप क्या कर रहे हो, जब आप प्रूनिंग कर रहे हो। ठीक है बच्चे, तो यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं। किसी को कोई डाउट जल्दी से कमेंट करके बताओ कि हाँ सर यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं। क्या यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं? तो जल्दी से बताओ कि हाँ यहाँ तक सारी चीज़ें क्लियर हैं। ठीक है, अब हम बात करते हैं हार्वेस्ट की। किसकी? अब हम बात करते हैं हार्वेस्ट की। तो कह रहा हार्वेस्ट स्टार्ट ड्यूरिंग नवंबर। कह रहा जो हार्वेस्ट स्टार्ट होता है वो आपका नवंबर में स्टार्ट होता है। कह रहा and harvesting extend up to February. कह रहा नवंबर में हार्वेस्टिंग स्टार्ट होगी और कब तक चलेगी? आपकी फरवरी तक चलेगी। ठीक है, चलिए उसके बाद कह रहा है, कह रहा coffee fruits should be harvested as and when they become ripe. कह रहा है कि ये कब हार्वेस्ट किए जाएंगे? जब ये आपके राइप हो जाते हैं, यानी कि जब मैंने आपको स्लाइड दिखाई थी बेरी वाली, जिसमें आपको मैंने फ्रूट दिखाया था, उसमें मैंने आपको दिखाया था कि कौन सी बेरी मैच्योर है, कौन सी बेरी इमेच्योर है, वो सारी स्लाइड्स, वो सारे फ्रूट्स मैंने आपको बताए थे कि जो रेड कलर का है वो मैच्योर है, जो ग्रीन कलर का है वो इमेच्योर है, यानी कि जो ग्रीन से कन्वर्ट होकर येलो और रेड हो रहा है वो आपका मैच्योरिंग स्टेज पे है, यानी कि वो धीरे धीरे करके मैच्योर हो जाएगा। ठीक है, तो कह रहा है कि जब ये मैच्योर हो जाते हैं तब हम इनको हार्वेस्ट करते हैं। उसके बाद कह रहा है कि coffee is just ripe when on gently squeezing the fruit and the beans inside come out easily. कह रहा है कि जब आपका फ्रूट राइप हो जाएगा तो जैसे ही आप उसको स्क्वीज़ करेंगे, स्क्वीज़ करने का मतलब होता है कि जैसे आपने फ्रूट को हाथ में लिया और ऐसे दबाया तो क्या हो जाएगा, पल्प अलग हो जाएगा और बीन्स अलग हो जाएगी। तो इसी को बोलते हैं स्क्वीज़ करना। तो जैसे ही आप स्क्वीज़ करेंगे, यानी कि जैसे बोलते हैं नॉर्मल भाषा में कि कुचल देना, मसल देना, ठीक है, तो जैसे ही आप उसको मसल दोगे तो क्या हो जाएगा, बीन्स अलग हो जाएगा और पल्प आपका अलग हो जाएगा, ठीक है। चलिए शैलेंद्र करें डी सकरिंग सर टोबैटो, टोबैको, हाँ बच्चा डी सकरिंग टोबैको में भी करते हैं, जो टॉप पोर्शन होता है उसको काट देते हैं, वही इसमें भी किया जाता है, ठीक है। चलिए तो स्क्वीज कर देते हैं। कह रहा unripe fruit should be scrupulously is sorted and before using the fruit for pulping. कह रहा है कि जो आपके फ्रूट्स हैं अनराइप, यानी कि जो फ्रूट मैच्योर नहीं है उनको पहले से ही सॉर्ट कर लिया जाता है, यानी कि उनको पहले से ही सॉर्टिंग कर दी जाती है, उनको अलग कर दिया जाता है। उसके बाद कह रहा है they may be dried separately as a cherry. कह रहा है कि जो आपके फ्रूट इमेच्योर हैं उनको सुखा लिया जाता है जैसे कि आपकी चेरी, ठीक है। तो जो इमेच्योर फ्रूट्स हैं उनको सुखाकर अलग कर लिया जाता है, जो मैच्योर फ्रूट्स हैं उनको स्क्वीज़ कर दिया जाता है, यानी कि उनसे बीन को अलग कर दिया जाता है और पल्प को अलग कर दिया जाता है। क्या? बीन को अलग कर दिया जाता है और पल्प को अलग कर दिया जाता है, ठीक है। अब इसमें जो हार्वेस्टिंग होती है या जो पिकिंग होती है वो अलग-अलग तरीके से होती है। कैसे? एक होती है आपकी फ्लाई पिकिंग। क्या होती है? फ्लाई पिकिंग होती है। यहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं। देखो कॉफ़ी में स्टार्टिंग में ऐसा बहुत कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस नहीं है। कॉफ़ी के जो क्वेश्चंस हैं वो या तो हार्वेस्टिंग से हैं, प्रोपोगेशन से हैं या फिर रोस्टिंग वगैरह से होते हैं, ठीक है। तो कह रहा है कि फ्लाई पिकिंग जो है, कह रहा है small scale picking of ripe berries during October to February. कह रहा है कि ये जो फ्लाई पिकिंग है बहुत स्मॉल स्केल पर पिकिंग की जाती है। किसकी? जो पकी हुई बेरीज आपकी हैं उनको थोड़ी सी मात्रा में जब हम छांट के अलग कर लेते हैं तो उसको कहते हैं फ्लाई पिकिंग। फ्लाई का मतलब होता है उड़ना, यानी कि आप क्या करते हैं, जल्दी जल्दी से मैच्योर बेरीज को हटा लेते हैं, ठीक है। उसके बाद है आपकी मेन पिकिंग। क्या? उसके बाद है आपकी मेन पिकिंग, यानी कि ये अब आपकी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, ठीक है। कह रहा है well formed and ripened berries are harvested during December. कह रहा है कि पूरी तरीके से तैयार, वेल फॉर्म्ड और राइपेंड यानी कि अच्छी तरीके से पकी हुई जो बेरीज हैं उनको क्या करते हैं, उनको हार्वेस्ट करते हैं। और कैसे? कह रहा bulk of the yield are obtained from this picking.
ठीक है, यानी कि इस वाली बेरी जब इस मेन पिकिंग करेंगे तो इसमें बहुत ढेर सारी मात्रा में क्या करेंगे, हार्वेस्टिंग करेंगे, यानी कि जो इसमें ऑब्टेन्ड होगा, यानी कि जो बेरी का उत्पादन होगा वो क्या होगा, बहुत ज़्यादा मात्रा में होने वाला है। ठीक है, इसीलिए इसका नाम क्या है, मेन पिकिंग रखा है। इसका नाम इसीलिए फ्लाई पिकिंग रखा है। क्यों? क्योंकि जल्दी जल्दी यानी कि उड़ते हुए जल्दी जल्दी क्या कर लिया, जो मैच्योर बेरीज हैं उनको हार्वेस्ट कर लिया, रेस्ट ऑफ को छोड़ दिया। कब की जाती है, टाइम बच्चा ध्यान रखना इसका, क्योंकि टाइम से ही क्वेश्चंस बनते हैं। अक्टूबर टू फरवरी जो है वही आपका टाइम है, किसके लिए, फ्लाई पिकिंग के लिए। ठीक है, और मेन पिकिंग का जो टाइम है वो है आपका दिसंबर का। ठीक है, अब स्ट्रिपिंग होती है क्या, एक स्ट्रिपिंग की प्रोसेस होती है, कह रहा picking of all the berries left irrespective of ripening. कह रहा है कि इसमें क्या करते हैं, सारी बेरीज को पिक कर लेते हैं। ठीक है, इसमें सारी बेरीज को पिक कर लेते हैं इररिस्पेक्टिव ऑफ राइपनिंग, यानी कि राइपनिंग के रिस्पेक्टिव में, इररिस्पेक्टिव में सारी बेरीज को क्या कर लेते हैं, पिक कर लेते हैं। तो ये तीन मेथड होते हैं आपके हार्वेस्टिंग के समझ लो या बेरी के पिकिंग के समझ लो, जिसमें फ्लाई पिकिंग, मेन पिकिंग और आपका स्ट्रिपिंग होता है। क्या ये तीन आपके इंपॉर्टेंट मेथड्स होते हैं जो किस में यूज़ किए जाते हैं, आपके एज अ इस्तेमाल किए जाते हैं पिकिंग के तौर पर या फिर हार्वेस्टिंग के तौर पर। बोलो यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं? अगर कोई समस्या तो आगे बताओ। अब हम चलते हैं आगे। ये देखो एक आपके लिए खास इमेज है जिसमें पूरी कॉफ़ी एक साथ फ्रॉम स्टार्टिंग टू एंड तक आपकी दिख रही होगी। क्या आपकी शुरुआत से लेके लास्ट तक आपको पूरी कॉफ़ी का प्रोसेस यहाँ पर दिख रहा होगा। बोलो दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है बच्चे? चलिए दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, जल्दी से एक बार कमेंट करके बताओ कि हाँ सर यहाँ पे चीज़ें दिख रही हैं। ठीक है, चलिए तो देखो स्टार्ट कहाँ से किया है, ये आपका लीफ और फ्लावर है, यानी कि इसमें दिखाया गया है कि पहले फ्लावरिंग होगी फिर धीरे धीरे फ्रूट्स का डेवलपमेंट होगा। क्या होगा? फ्रूट्स का डेवलपमेंट होगा। इसमें आपको दिख रहे होंगे ये है ग्रीन फ्रूट्स। कौन से? ये पहले ग्रीन फ्रूट्स डेवलप होंगे। ग्रीन फ्रूट्स डेवलप होने के बाद इन फ्रूट्स को क्या होगा, ये फ्रूट्स आपके देखो यहाँ पे कलर टर्निंग स्टेज दिख रही होगी, आधा हरा है, आधा लाल है और आधा पीला है, तो यानी कि ये कलर टर्निंग स्टेज है, यानी कि ये राइपनिंग फ्रूट्स हैं, धीरे धीरे करके क्या हो रहे हैं, मैच्योर हो रहे हैं। ठीक है, ये आपके राइपनिंग फ्रूट्स हो जाएंगे। उसके बाद उसके बाद ये रेड कलर के जो आपके हैं ये आपके क्या हो जाएंगे, ये हैं आपके मैच्योर फ्रूट्स, यानी कि जो टोटल राइप हो चुके हैं, हार्वेस्टिंग के लिए रेडी हैं, वो आपके ये फ्रूट्स दिख रहे हैं यहाँ पे। ठीक है, उसके बाद कह रहा है कि ये जो फ्रूट्स आपको दिख रहे हैं कौन से, ये फ्रूट्स हैं जिनसे स्क्वीज़ करना है, यानी कि बेरी को अलग करना है और पल्प को अलग करना है, यानी कि ये पल्प वाला हिस्सा है और स्क्वीज़ करने के बाद कुछ बेरीज़ को क्या किया जाता है, फर्मेंटेड भी कर दिया जाता है, यानी कि फर्मेंटिंग की प्रोसेस करके वो कंप्लीट कर ली जाती हैं। उसके बाद उनको वॉश कर लिया जाता है। क्या वॉश कर लिया जाता है। वॉश करने के बाद फिर इनको सुखा लिया जाता है। क्या कर लिया जाता है, सुखा लिया जाता है। सुखाने के बाद आपको फिर इनको ग्रेड किया जाता है। क्या किया जाता है, <clears throat> फिर इनको ग्रेड किया जाता है अलग अलग हिसाब से। ठीक है, ग्रेड किया जाता है। अगर कोई डैमेज बीन है या कोई जो इसमें बेरी बोरर लगता है, बेरी बोरर जो इंसेक्ट लगता है वो लगा है तो उसकी डैमेज बीन है, तो ऐसे ऐसे करके इनको अलग अलग कर लिया जाता है। ठीक है, अलग अलग करने के बाद फिर एक सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट प्रोसेस होती है जिसको बोलते हैं रोस्टिंग। क्या बोलते हैं, जिसको बोलते हैं रोस्टिंग। और जो रोस्टिंग की प्रोसेस होती है, क्या रोस्टिंग बोलते हैं। रोस्टिंग का मतलब होता है भूनना। आपने जो बेरी यानी कि जो कॉफ़ी देखी होगी, जो आप पीते हैं, वो आपको काली काली कलर की दिखती होगी, ऐसी दिखती होगी, लेकिन एक्चुअल में बेरी होती कैसी है आपको ये दिख रहा है इमेज में कैसी होती है। ठीक है, तो अब ये इस कलर से इस कलर में कैसे आती है, यानी कि जो बेरी आपकी इस कलर में आती है वो कैसे आती है, तो वो आती है रोस्टिंग से। यानी कि अब इसको भूंजा जाता है, रोस्ट किया जाता है। क्या किया जाता है, रोस्ट किया जाता है। तो इसी रोस्टिंग से क्या होता है, इसी रोस्टिंग से डेवलप होता है आपका कॉफ़ी का एरोमा। क्या डेवलप होता है, कॉफ़ी का एरोमा डेवलप होता है। यानी कि जो कॉफ़ी में खुशबू आती है वो किसकी वजह से आती है, रोस्टिंग की वजह से आती है। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है आपके एग्जाम्स में। क्या कॉफ़ी में जो रोस्ट एरोमा आता है या खुशबू आती है वो किसकी वजह से आती है, तो वो आती है आपकी रोस्टिंग की वजह से। ठीक है बच्चे, तो रोस्टिंग डिपेंड करता है कि जो कलर है बेरी का वो डिपेंड करता है कि आप उसको कितने, कि जो उसकी डिग्री है, यानी कि जो टाइम है और डिग्री है, यानी कि कितने डिग्री पर उसको आप रोस्ट कर रहे हैं, कितने टाइम के लिए रोस्ट कर रहे हैं। तो जो कॉफ़ी बीन का कलर है वो डिग्री और टाइम पर डिपेंड करता है, कितने रोस्टिंग के टाइम आपने कितनी रोस्टिंग की है उस टाइम पर ये डिपेंड करता है। ठीक है, तो रोस्टिंग से आप समझ गए होंगे कि ये किस पे डिपेंड करता है, कलर जो कॉफ़ी का है वो उसके टाइम और डिग्री पर डिपेंड करता है। बोलो यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं? तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि ये रोस्ट की गई, फिर उसके बाद ग्राइंड कर दी गई, तो ये बन गया पाउडर, और उसके बाद आपने बना ली कॉफ़ी, और कॉफ़ी बना के फिर क्या कर लिया, फिर आपने कॉफ़ी को पी लिया। ठीक है, तो कहाँ से, यानी कि शुरुआत से लेके अंत तक क्या हुआ सब आपको पता चल गया। ठीक है, तो ये थी क्लास आज की हमारी, जिसमें हमने कॉफ़ी को डिस्कस किया, काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को डिस्कस किया। तो अब ये हैं आपके कुछ वीडियो कोर्स। आपको मालूम है बच्चे कि इफ़को एजीटी की वैकेंसी आई है। क्या इफ़को एजीटी की वैकेंसी आई है, अगर आप लोगों ने फॉर्म नहीं डाला है तो ज़रूर डालिए, तैयारी करिए, क्योंकि बहुत अच्छा मौका है ये agriculture agriculture ग्रेजुएट ट्रेनिंग बनने का। ठीक है, ये है आपका agriculture महापैक। इसमें आपको live classes, video course, test series, e book सब कुछ मिलते हैं। ये एम पी पी बी की है। और इसके साथ साथ क्या, इसके साथ साथ आपका एक खास बात और है आपके लिए कि जो बच्चे एजीटी की तैयारी कर रहे हैं, यानी कि एग्रीकल्चर ग्रेजुएट ट्रेनिंग की डालते हैं इफ़को का, ठीक है, तो उनके लिए क्या है, उनके लिए है कि एक तारीख से, कब, एक अप्रैल से आपका यूट्यूब बैच शुरू हो रहा है, वाईटी बैच शुरू हो रहा है। किसके लिए, आपके एजीटी के स्टूडेंट्स के लिए, जो बच्चे एजीटी की तैयारी कर रहे हैं। ठीक है, जिन्होंने एजीटी के लिए डाला है उनके लिए एक अप्रैल से वाईटी बैच हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं, वाईटी बैच हम लोग लेकर आ रहे हैं आप लोगों के लिए। ठीक है, तो उसमें हम लोग कोशिश करेंगे, तैयारी करवाएंगे, सारी चीज़ें, बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, चलिए उसके साथ साथ आपकी एजीटी की टेस्ट सीरीज़ भी लॉन्च हो चुकी है, तो जो बच्चे परचेस करना चाहते हैं वो कर सकते हैं वाई चार सौ तैंतालीस कोड के साथ। किसके, वाई चार सौ तैंतालीस और टेस्ट सीरीज़ के लिए एस कोड का इस्तेमाल करें, और वैसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं सिंपली वाई चार सौ तैंतालीस का। ठीक है, तो ये थी आज की हमारी क्लास। और जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगर आपको क्लास अच्छी लगी हो तो कम से कम एटलीस्ट एक ग्रुप में आप क्लास को ज़रूर शेयर करें। ठीक है, मैं आपको एक बार वेबसाइट पर दिखा देता हूँ कि वेबसाइट पर आपको कहाँ पर मिलेगा। ठीक है, जैसे ही आप अड्डा 24/7 सर्च करेंगे और यहाँ पर आप जाएंगे agriculture वाले सेक्शन में, ठीक है, किसमें, agriculture वाले सेक्शन में जैसे ही आप जाएंगे तो आप पाएंगे कि यहाँ पर आपको ये देखिए, ये इफ़को का सेक्शन मिलेगा। इफ़को में आपका ये एक वीडियो कोर्स है, वीडियो कोर्स, और ये है आपकी टेस्ट सीरीज़। टेस्ट सीरीज़ आपकी 349 की है, एस कोड लगाएंगे तो आपको इसमें ढेर सारा डिस्काउंट मिल जाएगा। और ये है आपका वीडियो कोर्स, जो आपका वीडियो कोर्स, वीडियो कोर्स नहीं, ये आपका है live course complete pre cum mains के साथ। इसको आप अगर लेना चाहते हैं तो सिंपली आपको कैसे कोड यूज़ करना है ये मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आप जाएंगे वाई चार सौ तैंतालीस, क्या वाई चार सौ तैंतालीस कोड आप अप्लाई करेंगे। जैसे ही आप वाई चार सौ तैंतालीस कोड अप्लाई करेंगे तो आपको 76% का ऑफ मिलेगा। और ये जो बैच है आपका ये पड़ेगा डबल टू डबल नाइन का, कितना, बाईस सौ निन्यानवे रुपये का आपको पड़ेगा, लगभग तेईस सौ रुपये के आसपास पड़ेगा। तो जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत अच्छा मौका है। ठीक है, चलिए यहाँ पे 12 महीने की आपको वैलिडिटी मिलेगी और साथ ही साथ आपको यहाँ पर सारी चीज़ें, जो भी आपका प्री कम मेंस का सिलेबस है वो सारी चीज़ें यहाँ पर आपको मिलेंगी। कौन-कौन आपको पढ़ाने वाला है agriculture और कौन जीएस रीजनिंग और मैथ पढ़ाएगा, सब लोगों को सबकी जानकारी यहाँ पर आपको मिलेगी। ठीक है।
सब यहाँ पर ये देखिए अक्षय सर आपको पढ़ाएंगे, यहाँ पे स्वाति मैम पढ़ाएंगी, ठीक है, और पवन सर भी पढ़ाएंगे। बाकी agriculture टीम को तो आप लोग जानते ही हैं कि agriculture टीम में हम लोग हैं ही, तो agriculture आप लोगों की हम लोग कवर कराएंगे, ठीक है। तो सारी चीज़ें आपकी यहाँ रहने वाली हैं। टेस्ट सीरीज़ में आपको क्या मिलने वाला है, टेस्ट सीरीज़ में आपको मिलने वाला है, टेस्ट सीरीज़ में आपको 20 टेस्ट मिलने वाले हैं। कितने? 20 प्लस टेस्ट मिलने वाले हैं। और किस में रहेंगे आपके, जिस हिसाब से पेपर आता है उस हिसाब से रहेंगे। इसमें आप एस कोड का इस्तेमाल करेंगे, कैसे? वाई चार सौ तैंतालीस और एस कोड लगाएंगे। जैसे ही आप वाई चार सौ तैंतालीस एस लिखेंगे, अप्लाई करेंगे, तो इसमें आपको मिलेगा 16% का ऑफ, और ये आपको पड़ेगा टू एट, टू एट नाइन का पड़ेगा, ठीक है। जो बच्चे तैयारी करना चाह रहे हैं, अगर उनको लगता है कि उनको प्रैक्टिस करना है या वीडियो कोर्स लेना है तो वो ले सकते हैं, नहीं तो वाई टी क्लास हम लोग स्टार्ट करेंगे। वाई टी क्लास पर आप लोग ज़रूर जुड़िएगा, यानी कि यूट्यूब की क्लास पर आप लोग ज़रूर जुड़िएगा। वहाँ पर हम लोग आपके लिए क्लास जो चला रहे हैं या जो शुरू करेंगे वो हम लोग चलाएंगे। तो फिर मिलते हैं कल अपनी क्लास में सुबह रैपिड फायर की सीरीज़ के साथ, जो हम लोग 11 बजे लेके आते हैं, ठीक है। कितने टाइम? 11 बजे जो हम लोग रैपिड फायर की सीरीज़ लाते हैं उसमें 11 बजे जुड़िए आप हमारे साथ, इस पे रैपिड फायर सीरीज़ के साथ, जिसमें हम लोग प्रैक्टिस करते हैं एमसीक्यूज़ की। और 1 बजे हम लोग पढ़ते हैं क्या, 1 बजे पढ़ते हैं हम लोग एक्सटेंशन एजुकेशन, और उसके बाद शाम को 7 बजे horticulture की क्लास के साथ। तो कल सुबह मुलाकात होगी, कब? कल सुबह मुलाकात होगी 11 बजे। तब तक अपना ध्यान रखिए, ख्याल रखिए और पढ़ाई करते रहिए। कल मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद।